जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो ये वाली रेसिपी आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और बहुत ज़्यादा डिलीशियस भी लगता है। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल kitchen to kitchen में। अगर रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है ब्रेड, व्हाइट वाला ब्रेड लीजिएगा और बिल्कुल ताज़ा ब्रेड होना चाहिए, बासी ब्रेड का इस्तेमाल मत कीजिएगा इस रेसिपी के लिए स्पेशली। इसके जो किनारे ब्राउन वाले हैं उसे मैंने कट कर लिया है और ब्रेड को, एक ब्रेड को दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है, यानी कि इस तरीके से त्रिकोण शेप में कट कर लिया है। अब बिल्कुल गर्मा गर्म तेल में या आप इसे घी में फ्राई कर सकते हैं, और अगर आप फ्राई करना नहीं चाहते हैं तो आप इसे तवा पे बढ़िया तरीके से क्रिस्पी होने तक सेक भी सकते हैं। तो यहाँ पर जो ब्रेड है अच्छे तरीके से आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन होना स्टार्ट हो चुका है। लगभग एक मिनट से भी कम का समय लगता है और गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखिएगा। अगर आप स्लो फ्लेम रखेंगे ना तो ये ब्रेड बहुत सारा तेल पी लेंगे और उतना अच्छा नहीं लगेगा खाने में मिठाई, इसलिए हाई फ्लेम पे इसे फटाफट से आपको फ्राई करना है और उसके बाद इसे हम निकाल लेंगे और निकाल करके थोड़े कुछ सेकंड के लिए इसे किनारों में रखेंगे ताकि इसका सारा का सारा तेल निकल जाए। इसे साइड में रखते हैं और अब हम रबड़ी बना लेंगे। यहाँ पर मैंने दो कप दूध लिया है। दूध को अच्छे से हाई फ्लेम पे हमें बढ़िया से पका लेना है और जब जब ऐसे इस तरीके की मलाई ऊपर आएगी ना तो इसे हमें चम्मच या स्पैचुला की मदद से साइड करते जाना है, तभी तो लच्छेदार वाली रबड़ी हमारी बन करके रेडी होगी। और दूध को बिल्कुल आधे से भी मतलब कम रखना है, मतलब कि आधे से भी ज्यादा दूध को हमें बढ़िया तरीके से जला लेना है। इस तरीके का कलर आ जाएगा, हल्का सा येलोइश कलर आ जाएगा। और ये देखिए, यही पहचान होती है रबड़ी की, जो कि जालीदार और बहुत ही गाढ़ी थिक बन चुकी है। इस समय जो हमारा दूध है, जैसे मैंने बोला था कि आधे से भी कम बचा है अभी कढ़ाई में, तो इस तरीके का आपको मतलब कि कंसिस्टेंसी होनी चाहिए रबड़ी की। बहुत ज्यादा पतली रबड़ी होगी तो उतना मजा नहीं आएगा खाने में मिठाई ये। और अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो चीनी मैं यहाँ पे तीन चम्मच डाल रही हूँ, जो खाने वाला चम्मच होता है ना उसी से तीन चम्मच इसके अंदर चीनी डाल दिया है। थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है, वो शूट नहीं हो पाया, लेकिन इलायची पाउडर जरूर ऐड कीजिएगा, उससे बहुत ही बढ़िया एक मतलब फ्लेवर आ, आ जाता है। और यहाँ पर हमारी जो रबड़ी है वो लगभग बन करके रेडी हो गई है। हल्का सा और हम गाढ़ा करेंगे ताकि ब्रेड के ऊपर ये डालने के बाद ना ब्रेड पे अच्छे से रुके, ये नहीं कि बहुत ज्यादा पतली होगी ना तो ब्रेड पे नहीं रुक पाएगी। तो इसके लिए अब हमने इसे गाढ़ा कर लिया है, बंद कर देते हैं, इसे एक बाउल में निकाल लिया और हल्का सा ठंडा होने देते हैं ताकि और भी गाढ़ी हो जाए। और यहाँ पर हमारा जो ब्रेड हमने फ्राई करके रेडी किया है वो भी अच्छा खासा ठंडा हो चुका है। अब इस ब्रेड के ऊपर हम लगा देंगे ये वाली बिल्कुल डिलीशियस लच्छेदार वाली क्रीमी वाली रबड़ी को।
और ये देखिए कितना बढ़िया गाढ़ा हो चुका है। और बस चम्मच की मदद से इसे आपको बढ़िया तरीके से लगा देना है। मैंने दो चार धागे केसर के भी डाल दिए ताकि ये मिठाई का और भी मतलब जो लेवल है वो बढ़ जाए। दिखने में तो अच्छा लगता ही है, लेकिन केसर ऐड करेंगे ना, इससे आपको फ्लेवर में भी मतलब कि बहुत बढ़िया लगे, लगेगा खाने में। इलायची या केसर दोनों में से कोई एक डाल सकते हैं या दोनों डाल दीजिए मेरी तरह, ये टोटली आपके ऊपर है, ऑप्शनल है। तो यहाँ पर मैंने रबड़ी को बढ़िया तरीके से लगा लिया है ब्रेड के ऊपर और इसे अब मैं निकाल रही हूँ प्लेट में। आप इसे फ्रीज में रख दीजिए, हल्का सा ठंडा हो जाने दीजिए और तब खाइए। ऊपर से ड्राई फ्रूट डाल, डाल दिया है, चॉप किया हुआ बारीक। ये कितना डिलीशियस लग रहा है ना दिखने में, जितना ये दिखने में डिलीशियस लग रहा है ना, खाने में उससे कई ज़्यादा ये डिलीशियस लगता है। और बनाना मतलब बहुत ज़्यादा आसान है। अगर रबड़ी आपके घर पे बना हुआ होगा ना फ्रिज में, तब तो ये मिनटों का मिठाई है बनाना, मतलब मिनटों का खेल है मिठाई बनाना। इसे बनाइए, खाइए और फीडबैक कमेंट्स द्वारा ज़रूर दीजिए। Thank you for watching.